एवरीवन, सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एफएलएन का रजिस्टर हमें किस तरीके से बनाना है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले हम फुल फॉर्म जान लेते हैं एफएलएन की। फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी या फोर्थ और फिफ्थ क्लास के बच्चों के लिए है, जिसमें हमें दो लेवल पर अपने बच्चों को डिवाइड करना है, बेसिक स्तर पर और एडवांस स्तर पर। तो ये सिर्फ Hindi और गणित के लिए है, जिसमें एक घंटा Hindi के लिए है और एक घंटा मैथ के लिए है। तो सबसे पहले हम Hindi में Hindi में बेसिक स्तर के लक्ष्य जान लेते हैं और एक जो लक्ष्य है वो हमारा चार सप्ताह का है। तो टोटल हमारे छह लक्ष्य हैं। तो आत्म आत्मविश्वास के साथ अधिकांश बच्चे गतिविधियों में प्रतिभाग कर सकें, आत्मविश्वास के साथ अधिकांश बच्चे बातचीत कर सकें, अधिकांश बच्चे अक्षर को समझ के साथ पहचान सकें, बच्चे ध्वनि व चिन्हों को पहचान सकें और आसान शब्द पढ़ व बना सकें। फिर है अधिकांश बच्चे अनुच्छेद और छोटी कहानी या सिर्फ पाँच से छह लाइन को समझ के साथ पढ़ सकें। अधिकांश बच्चे अपने विचारों को लिखित रूप में व्यक्त कर सकें, कोई भी चित्र बनाकर उसका नाम व उसके बारे में कुछ वाक्य लिख सकें। ये है हमारे बेसिक स्तर के छह लक्ष्य। टोटल चौबीस सप्ताह की हमारी कार्य योजना है। अब हम जान लेते हैं एडवांस स्तर के लक्ष्य। कहानी, विषय, घटना, चित्र, पात्र एवं शीर्षक पर बातचीत कर सकें, घर की भाषा के साथ साथ विद्यालय की भाषा में तर्क वितर्क कर सकें, किसी कहानी को समझ के साथ पढ़ सकें और अपने अनुभव को जोड़ते हुए अभिव्यक्त कर सकें, नई कहानी को पढ़कर उसमें आए नए शब्दों को समझते हुए विश्लेषणात्मक रूप से समझ बना सकें, पाठ्यपुस्तक के अपरिचित शब्दों के अर्थों को ढूंढ सकें व उनका वाक्यों में प्रयोग कर सकें, मुहावरों व कहावतों को भी समझ सकें, परिचित पाठ पात्रों, शीर्षक, घटना एवं चित्र पर अपने अनुभव को जोड़ते हुए समझ के साथ लिखित रूप में अभिव्यक्त कर सकें, विभिन्न परिस्थितियों और उद्देश्य, कविता, चित्र, कार्ड, कहानी आदि के अनुसार अपने विचारों को लिखित रूप में अभिव्यक्त कर सकें एवं समीक्षा कर उसमें सुधार कर सकें। बच्चों को बेसिक एवं एडवांस स्तर के समूह में बांटने के लिए दिशा निर्देश क्या थे? बच्चों के साथ शिक्षण कार्य शुरू करने से पहले हमें बच्चों को स्तरानुसार बेसिक और एडवांस के समूह में बांटना जरूरी है। बच्चों के साथ पढ़ने पढ़ाने की गतिविधियां स्तरानुसार की जाएं तो बच्चों में प्रगति तेजी से होती है। बेसिक और एडवांस स्तर के समूह का विभाजन का तरीका क्या था? तो नीचे दिए गए अनुच्छेद के दो सैंपल हैं, इनके आधार पर बच्चों को समूह में विभाजित करें। अलग-अलग बच्चों के साथ अलग-अलग सैंपल का उपयोग करें। यानी कि हमें जो अनुच्छेद दे रखे हैं वो हमें एक ही अनुच्छेद हर बच्चे से नहीं पढ़वाना, अपने हिसाब से आप छोटे-छोटे अनुच्छेद बना के बच्चों से पढ़वा सकते हैं। बच्चा अनुच्छेद को अच्छी तरह से पढ़ लेता है तो एडवांस स्तर पर रखें, यदि बच्चा अनुच्छेद को सही ढंग से नहीं पढ़ पाता है तो उसे बेसिक स्तर पर रखें। हमारे दो अनुच्छेद यहाँ पर ये दे रखे हैं हमने। पहला है, राधा के पास एक तोता है, उसकी चोंच लाल है, वह बहुत बोलता है, सबको हंसाता है। नीतू के घर में गाय है, उसका रंग सफेद है, गाय हरी घास खाती है, वह बहुत दूध पीती है। आप इस तरीके छोटे-छोटे अनुच्छेद बनाकर अपने बच्चों से पढ़वा सकते हैं।
कुछ समय बाद निश्चित रूप से बच्चों के पढ़ने के स्तर में बदलाव आएगा, तब इन बच्चों को एडवांस समूह में शामिल करके गतिविधियाँ करवाएँ। नोट है, भाषा के आधार पर गणित में भी बच्चों का बेसिक व एडवांस समूह बनेगा। यानी कि जो बच्चा Hindi नहीं पढ़ना जानता है, अगर वो बेसिक स्तर में है तो उसको हम मैथ में भी बेसिक स्तर में ही रखेंगे। ये हमने कुछ बच्चों को क्लास और क्लास फोर्थ और फिफ्थ के अनुसार एडवांस और बेसिक स्तर में डिवाइड कर लिया है। अब हम देख लेते हैं एडवांस स्तर के बच्चों के साथ पहले सप्ताह में की जाने वाली गतिविधियाँ। तो पहला लक्ष्य है कहानी, विषय, घटना, चित्र, पात्र एवं शीर्षक पर बातचीत कर सकें, घर की भाषा के साथ साथ विद्यालय की भाषा में तर्क वितर्क कर सकें। पहला दिन विषय वस्तु, सीखने की तैयारी के लिए गतिविधि पाँच मिनट, बातचीत के लिए पंद्रह मिनट, कहानी के लिए पंद्रह मिनट, शब्द के लिए दस मिनट। इसी के आधार पर है भंडार के खेल, शब्द भंडार के खेल और पंद्रह मिनट में लेखन के लिए है। तो हमें सबसे पहले हम देख लेते हैं सीखने की तैयारी के लिए हमें क्या करना है। पहले दिन में बच्चों के साथ हाव भाव के साथ कविताएँ गाएँ, जैसे बंदर डाल पर बैठा है, क्या बंदर तू भूखा है, मेरे पास आ, रोटी खा, पानी पी, बंदर कूद कूद कूद। आप इसी तरीके से छोटी छोटी कविताएँ भी बच्चों को सहज कराने के लिए अपनी क्लास में करवा सकते हैं। बातचीत पंद्रह मिनट, बच्चों से स्वतंत्र रूप से बातचीत करें, बच्चों के नाम जानें, वो उनके बारे में पूछें कि उन्हें क्या क्या खेलना और खाना पसंद है। फिर हम पंद्रह मिनट कहानी पढ़ना संबंधित गतिविधियाँ कराएँगे, जिसमें पहली कहानी है सूझबूझ कहानी को हाव भाव से पढ़ने को कहें और जरूरत पड़ने पर बच्चों की मदद करें। शब्द भंडार में है, कहानी में आए हुए जाने पहचाने शब्दों को बोर्ड पर लिखें और बच्चों को छोटे समूह में शब्दों के अर्थों पर बातचीत करने को कहें। एक समूह दूसरे समूह को शब्द का अर्थ बताएँ। फिर है हमारा लेखन पंद्रह मिनट, इस पर हम बात करते हैं। तो Hindi की किताब से कोई भी चित्र दिखाकर उस पर बातचीत करें और दो वाक्य लिखने के लिए कहें। अब हम इसके बारे में देख लेते हैं। तो जो सबसे पहले हमने सीखने की तैयारी के लिए पाँच मिनट की तो कविता थी, हमने इस पर कोई भी क्वेश्चन बच्चों से पुटअप नहीं करना क्योंकि इसे बच्चों को सहज करना है। बातचीत पर हमें कविता कराने के बाद बच्चों से स्वतंत्र रूप से बातचीत करेंगे, उनके बारे में जानेंगे। जैसे हम उनसे बच्चों से क्वेश्चन पुटअप कर सकते हैं, आपका क्या नाम है, आपके घर में कौन-कौन है, तुम्हारे माता-पिता का क्या नाम है, आज आपके घर खाने के लिए क्या बना है, तुम्हें खाने में सबसे ज़्यादा क्या पसंद है, आपके गांव में कौन-कौन से खेल खेले जाते हैं, तुम्हें सबसे ज़्यादा कौन सा खेल पसंद है, तुम्हारे विद्यालय में कौन सा खेल करवाया जाता है। इसी तरीके से इस टॉपिक पर हमें पंद्रह मिनट बातचीत करने के बाद हम अपनी कहानी पे आएंगे, जिसमें हमें पंद्रह मिनट का टाइम देना है। कहानी है हमारी सूझबूझ। तो कहानी हमारी ये है, एक दिन किसी तालाब पर एक मछुआरा शिकार करने आया। तालाब में मछलियां उछल कूद कर रही थीं। मछुआरे ने मन ही मन सोचा, अरे वाह, यहाँ तो ढेर सारी मछलियां हैं, कल मैं बड़ा जाल लेकर जाऊंगा। उस तालाब में एक सुनहरी मछली भी थी। उसने मछुआरे की बात सुन ली। यह बात उसने दूसरी मछलियों को बताई। वे सब परेशान हो गईं।
अब हम क्या करें, कहाँ जाएं, सभी सोचने लगी। सुनहरी मछली ने कहा, पास में एक नदी है, उसकी बहुत सारी मछलियां मेरी दोस्त हैं, हम सब वहां जाकर रह सकते हैं, वहां हमें कोई परेशान नहीं करेगा। और भी मछलियां तालाब से और भी मछलियां तालाब से निकली, एक पतले रास्ते से नदी में चली गईं। अगले दिन मछुआरा आया, उसने बार बार जाल फेंका, लेकिन एक भी मछली नहीं फंसी। मछुआरा हैरान रह गया, वह अपना सा मुंह लेकर घर लौट गया। इस कहानी को जब हम बच्चे को पढ़ाएंगे, बच्चे पढ़ेंगे समझ के साथ, तो हम उनसे कुछ क्वेश्चन पुटअप करेंगे, जो मैंने क्वेश्चन यहाँ लिखे हुए हैं कि मछुआरा शिकार करने कहाँ गया, मछुआरे ने मन ही मन क्या सोचा, तालाब में कौन था, मछुआरे की बात किसने सुन ली, सुनहरी मछली ने सभी मछलियों से क्या कहा, मछलियां परेशान क्यों थीं, मछलियां कहाँ चली गईं, मछुआरे को कितनी मछली मिली। फिर इसके बाद है शब्द भंडार लेखन, जिसमें 10 मिनट का टाइम था, जिसमें मैंने कुछ बच्चों की कहानी से जुड़े कुछ शब्द यहाँ लिखे, जैसे तालाब, मछुआरा, शिकार, मछली, जाल, परेशान, रास्ते, हैरान। इनके बारे में बच्चे बातचीत करेंगे, इनके अर्थों को समझेंगे। इसके बाद है लेखन 15 मिनट, इसमें मछली का चित्र बनवाएंगे तथा उस पर कुछ वाक्य बोलने या कविता याद करने को कहेंगे। हम बच्चों को मछली से संबंधित कविता भी याद करा सकते हैं, मछली के बारे में हम बच्चों को जानकारी दे सकते हैं। तो ये है हमारा Hindi का पहला दिन का वर्क। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने सभी साथियों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तब तक के लिए धन्यवाद।